नमस्कार, मैं ANAND KUMAR KHATRI, associate professor of zoology, government Dungar college, Bikaner. आज के हमारे लेक्चर का विषय है इवोल्यूशन ऑफ Viviparity, जरायुजता का विकास। जिन प्राणियों में युग्मनज का परिवर्धन मादा के शरीर में, जिसमें भी प्राय गर्भाशय में होता है, तथा मादा एवं भ्रूण के मध्य संरचनात्मक एवं क्रियात्मक संबंध स्थापित हो जाता है, उन्हें जरायुज या विविपेरस जंतु कहा जाता है। ऐसे लैंगिक जनन को जरायुजता, इस प्रकार का लैंगिक जनन जरायुजता या Viviparity कहलाता है। जरायुज प्राणियों में भ्रूण को जनन शरीर में या माता शरीर में या जनक शरीर में रहने से सुरक्षा एवं पोषण प्राप्त होता है। साथ ही भ्रूण को अन्य जीवन क्रियाओं में भी सहायता मिलती है। ये सभी कार्य एक विशेष अंग के निर्माण द्वारा संपन्न होता है, जिसके द्वारा भ्रूण माता के गर्भाशय की भित्ति के निकट संपर्क स्थापित करता है। इसे प्लेसेंटा कहते हैं। प्लेसेंटा भ्रूण तथा मादा माता दोनों के ऊतकों के अंतर्ग्रथन या इंटरमिक्सिंग से निर्मित होता है। जरायुजता एवं प्लेसेंटा जंतु जगत के कई समूहों में पाई जाती है। इनकी संरचना व निर्माण की विधि भिन्न-भिन्न पाई जाती है। जंतु जगत में जरायुजता व प्लेसेंटा निम्नलिखित में पाया जाता है। Viviparity इन ओंकोफोरा, दूसरा अरेक्निडा में जरायुजता, तीसरा यूरो कॉर्डेटा में जरायुजता, चौथा इलास्मोब्रैंक्स में मछलियों में जरायुजता, रेप्टिलिया में स्नेक्स वगैरह में जरायुजता, फिर मेटाथीरिया में जरायुजता और सेवेंथ है Viviparity इन यूथीरिया। जिस प्रकार जैव विकास सरलता से जटिलता की ओर हुआ है, उसी प्रकार जरायुजता का विकास सरलता से जटिलता की ओर हुआ है। सबसे सरल प्रकार की जरायुजता व या प्लेसेंटा अकशेरुकियों में पाई जाती है एवं सबसे जटिल प्लेसेंटा या जरायुजता Viviparity स्तनधारियों में यूथीरिया में पाई जाती है। सर्वप्रथम ओनिकोफोरा में जरायुजता Viviparity इन ओंकोफोरा।
जंतु जगत में सर्वप्रथम जरायुजता अकशेरुकियों में संघ ओनिकोफोरा के जंतु पेरिपेटस में देखने को मिलती है। पेरिपेटस में निषेचन आंतरिक प्रकार का पाया जाता है एवं युग्मनज का परिवर्धन गर्भाशय में होता है। दूसरा प्रकार है अरेक्निडा में जरायुजता, Viviparity इन अरेक्निड्स। आर्थ्रोपोडा संघ के अरेक्निड वर्ग के बिच्छुओं में Viviparity पाई जाती है। इनमें भी आंतरिक निषेचन पाया जाता है एवं युग्मनज का परिवर्धन गर्भाशय में होता है। मादा बिच्छू एक बार में दो या तीन दर्जन शिशुओं को जन्म देती है, इन्फेंट्स को। परिवर्धन के दौरान शिशु पोषण व सुरक्षा माता से ही प्राप्त करते हैं। नवजात शिशु कोमल, छोटे व संरचना में बिच्छू के समान ही होते हैं। जन्म के पश्चात भी मादा बिच्छू इन्हें सुरक्षा प्रदान करने एवं पोषण प्रदान करने के लिए अपनी पीठ पर चढ़ाए रखती है। ये डायग्राम दिखाया गया है जिसमें ओविडक्ट दिखाई दे रही है, क्रॉस ब्रांचेस दिखाई दे रही है, लेटरल ओवेरियोल्स दिखाई दे रहा है, मीडियन ओवेरियोल दिखाई दे रहे हैं, हेड ऑफ अपेंडिक्स दिखाई दे रहा है और साथ में यूट्रस के अंदर एम्ब्रियो के लिए पाउचेस नजर आ रहे हैं, फॉलिकल्स कंटेनिंग डेवलपिंग एम्ब्रियो। तीसरा प्रकार है यूरोकॉर्डेटा में जरायुजता। यूरोकॉर्डेटा में कॉर्डेटा में सर्वप्रथम Viviparity यूरोकॉर्डेट्स के जंतु साल्पा में देखने को मिलती है। साल्पा में अलैंगिक प्रजनन मुकुलन के द्वारा होता है एवं यह अलैंगिक प्रावस्था द्वारा होता है। लैंगिक प्रावस्था जरायुज होती है। इसमें एक समय में एक अंडा बनता है एवं इस अंडे का आंतरिक परनिषेचन होता है, इंटरनल क्रॉस फर्टिलाइजेशन, क्योंकि प्राणी स्त्री पूर्वी प्रोटोगाइनस प्रकार का होता है। परिवर्धन ग्रसनी की दीवार पर एक प्लेसेंटा के भीतर होता है। यह प्लेसेंटा भ्रूण को पोषण प्रदान करता है। साल्पा में पुच्छ युक्त लार्वा अवस्था नहीं पाई जाती है, जो यूरोकॉर्डेटा का एक प्रमुख लक्षण है। ये इसमें डायग्राम दिखाई दे रहा है जिसमें आपको साल्पा दिखाई दे रहा है, जिसके अंदर आपको फेरेंजियल पार्ट दिखाई दे रहा है, हार्ट वगैरह दिखाई दे रहे हैं, ब्रैंकियल अपर्चर, एट्रियल अपर्चर और कैविटी, एट्रियल कैविटी नज़र आ रही है। इसमें टेस्टिस, इंटेस्टाइन सभी दिखाई दे रहा है।
नेक्स्ट प्रकार है Viviparity इन इलास्मोब्रैंक्स। इलास्मोब्रैंक मछलियों में जरायुजता। इलास्मोब्रैंक्स के कई सदस्यों में जरायुजता पाई जाती है। यह अकशेरुकी की तुलना में अधिक विकसित होती है। यहाँ प्लेसेंटा भी अधिक विकसित प्रकार का पाया जाता है। स्कोलियोडॉन मछली में, डॉगफिश में अंडवाहिनी का पश्च क्षेत्र फैलकर चौड़ा कक्ष गर्भाशय बना देता है। यहाँ अंडों का परिवर्धन होता है एवं यह बच्चों को जन्म देती है। प्रत्येक गर्भाशय में तीन से सात भ्रूणों का परिवर्धन हो सकता है। यह इनकी संख्या जाति पर निर्भर करती है, डिपेंड्स ऑन स्पीसीज। स्कोलियोडॉन पैलासोराह में एक गर्भाशय में तीन भ्रूण पाए जाते हैं, जबकि स्कोलियोडॉन सोराकोवाह में एक गर्भाशय में सात भ्रूण पाए जा सकते हैं। ये डायग्राम दिखाया गया जिसमें स्कोलियोडॉन के गर्भाशय को काट करके भ्रूण को दिखाया गया। यूटेराइन वॉल नज़र आ रही है और एम्ब्रियो नज़र आ रहे हैं उसके अंदर। जितने भ्रूण गर्भाशय में पनप रहे होते हैं, गर्भाशय का श्लेष्म स्तर उतने ही कक्षों में विभाजित हो जाता है। इनमें से प्रत्येक कक्ष में एक तरल भर जाता है जो भ्रूणों को पूरी तरह से घेरे हुए उसे सुरक्षित रखता है। ये डायग्राम दिखाई दे रहा है जिसमें दिखाई दे रहा है एक एम्ब्रियो, नीचे योक स्टॉक नज़र आ रहा है, अपेंडिकुलिक और योक सेक नज़र आ रहे हैं। पूरी लेयर बनी हुई है म्यूकस की बाहर चारों तरफ। परिवर्धन की प्रारंभिक अवस्थाओं में प्रत्येक भ्रूण के साथ साथ एक नलिकाकार पीतक व्रक पीतक वृंत योक स्टॉक बन जाता है, जो एक सिरे पर भ्रूण की आंत्र से एवं दूसरे सिरे पर पीतक कोश के साथ जुड़ा रहता है। पीतक कोश में भ्रूण के पोषण के लिए पीतक भरा रहता है। बाद की अवस्थाओं में जब पीतक लगभग समाप्त हो जाता है या पूरी तरह इस्तेमाल हो चुका होता है, तब पीतक कोश बहुत ज़्यादा मुड़ करके गर्भाशय की दीवार में गड़ जाता है, एम्बेडेड हो जाता है, एवं तब इसे पीतक कोश प्लेसेंटा, योक सेक प्लेसेंटा कहते हैं। इस पीतक कोश प्लेसेंटा के द्वारा भ्रूण को गर्भाशय ऊतकों में से पोषण प्राप्त होता है। प्लेसेंटा के बनने के साथ साथ पीतक वृंत का आंत्र के साथ का नलिकाकार संयोजन घटकर समाप्त हो जाता है, किंतु पीतक वृंत के भीतर रक्त वाहिनियां बन जाती है और इस प्रकार यह वृंत अब प्लेसेंटा रज्जु बन जाता है।
जो भ्रूण के साथ मध्य अधर रेखा पर अंशफिनो पेक्टोरल फिन्स के अग्र सीमांत स्तर पर स्थित एक बिंदु पर जुड़ा रहता है। रज्जु या कॉर्ड का दूसरा सिरा पीतक कोश प्लेसेंटा के वलनों में, फोल्ड्स में समाप्त हो जाता है और यह सिरा प्राय प्रत्येक गर्भाशय के मार्जिनल एंड के समीप जुड़ा होता है। प्लेसेंटा रज्जु प्रत्येक भ्रूण के चारों ओर लिपटी रहती है। भ्रूण का शीर्ष सामने की ओर रुख किए रहता है और पूंछ अपने ही ऊपर मुड़ जाती है, मतलब उसके शरीर के ऊपर ही। प्रत्येक भ्रूण की अपनी अपनी पृथक प्लेसेंटा रज्जुएं होती हैं और अपने अपने पृथक प्लेसेंटा होते हैं। प्लेसेंटा रज्जु प्लेसेंटल कॉर्ड से बहुसंख्यक कोमल नलिकाकार प्रवर्ध निकले रहते हैं, जिसमें ये पीछे डायग्राम में दिखाई दे रहे हैं जो नलिकाकार रज्जु। इन्हें उपांगिकाएं अपेंडिक्यूली कहते हैं। प्रत्येक उपांगिका एपिथेलियम कोशिकाओं की अनेक परतों की बनी होती है जो अदृढ़ संयोजी ऊतक के एक अंतर्भाग को घेरे रहती है। पांचवा नंबर है रेप्टिलिया में जरायुजता, Viviparity इन रेप्टाइल्स। रेप्टिलिया में वाइपर सर्प में जरायुजता पाई जाती है। वाइपर सर्प भारत, ब्रह्मा व लंका में पाया जाता है। इनके अंदर भी आंतरिक निषेचन पाया जाता है एवं ये बच्चों को जन्म देते हैं। मादा रसेल वाइपर जून महीने में तीन दिन में एक बार में सत्तानवे नाइन्टी सेवन शिशु का जन्म दे देती है। शिशु लगभग 110 से 130 मिलीमीटर लंबे एवं भार में 14.5 से 16 ग्राम तक के होते हैं। ये एक महीने में शिशु एक महीने में चार बार निर्मोचन करते हैं और 21वें दिन भोजन ग्रहण करना प्रारंभ कर देते हैं। वाइपर में अंडवाहिनी का पश्च भाग फूल कर कोष्ठ पाउच बना देता है, जहां पर भ्रूणों का परिवर्तन होता है। भ्रूण अंडवाहिनी की भित्ति से प्लेसेंटा द्वारा पोषण प्राप्त करते हैं। सिक्स्थ नंबर है मेटाथीरिया में जरायुजता। मार्सुपियल भी जरायुज स्तनधारी होते हैं। इनमें अपरिपक्व शिशु को जन्म दिया जाता है। शिशु जब तक गर्भाशय में रहता है माता से प्लेसेंटा द्वारा पोषण प्राप्त करता है। इसमें सबसे अधिक विकसित प्लेसेंटा पाया जाता है। इनमें दो प्रकार का प्लेसेंटा पाया जाता है, पीतक कोश प्लेसेंटा, योक सैक प्लेसेंटा, जैसे कि अपन ने पीछे भी बात की। दूसरा अप्रापोशिकीय अपरापोशिकीय प्लेसेंटा, एलेंटोइक प्लेसेंटा। सातवां प्रकार है Viviparity इन यूथीरिया। जंतु जगत में सबसे अधिक विकसित जरायुजता Viviparity और प्लेसेंटा दोनों यूथीरिया में ही पाए जाते हैं। यूथीरिया में अंडे छोटे एवं लगभग पीतक विहीन होते हैं, अतः परिवर्तित हो रहे भ्रूण को पोषण माता से प्लेसेंटा द्वारा प्राप्त होता है। यूथीरिया में प्लेसेंटा अतिरिक्त भ्रूणीय झिल्लियों व एंडोमेट्रियम के संयोजन से बनता है। Extra embryonic membrane and endometrium के संयोजन से बनता है। यूथीरिया में सबसे सरल प्रकार का प्लेसेंटा सुअर व घोड़े में पाया जाता है। इनमें मातृ व भ्रूण के रुधिर के मध्य छह स्तर पाए जाते हैं। सिक्स लेयर के द्वारा इनमें पोषण का विसरण होता है। जबकि सबसे अधिक विकसित प्रकार का प्लेसेंटा चूहे, चमगादड़ व खरगोश में पाया जाता है। इनमें सिर्फ एक स्तर पाया जाता है, अर्थात भ्रूणीय रुधिर केशिकाएं माता के रुधिर में डूबी रहती हैं, मातृक रुधिर में डूबी रहती हैं प्लेसेंटा के। इनमें मातृक रुधिर से पोषक पदार्थों को विसरण द्वारा रुधिर भ्रूण रुधिर तक पहुंचने के लिए सिर्फ एक स्तर से गुजरना होता है, अर्थात भ्रूण माता के रुधिर से सीधा पोषण पदार्थों को ग्रहण करता है, क्योंकि उसकी केशिकाएं माता के रुधिर में डूबी रहती है। उदाहरण है पिग एंड हॉर्सेज, जिसमें this one rat and bat and rabbits, जिसमें सबसे विकसित प्रकार का प्लेसेंटा पाया जाता है। धन्यवाद।